नमस्कार, आप सभी का स्वागत है shreamrita's kitchen में। आज हम बनाने वाले हैं नारियल के laddu. फेस्टिवल आ रहा है, जन्माष्टमी आ रहा है, तो इसके लिए कान्हा को भोग लगाने के लिए इस laddu को ज़रूर बनाइएगा। बहुत टेस्टी बनेगा, आप लोग को बहुत पसंद आएगा और ख़ासकर बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच घी और अब इसमें डालेंगे आधा कप दूध। मैंने यहाँ पे फुल फैट मिल्क लिया है, आप चाहें तो नॉर्मल दूध ले सकते हैं। तो दूध गर्म हो गया है, देखिए उबाल आ गया है। अब इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप मिल्क पाउडर। आप कोई भी मिल्क पाउडर ले सकते हैं। और अब इसे लगातार चलाते हुए ताकि लम्स ना पड़े, मावा रेडी कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स करते हुए देखिए पहले से मावा रेड ठीक हो चुका है। और अब इसमें डालेंगे एक चौथाई कप चीनी। तो मिल्क पाउडर में ऑलरेडी पहले से थोड़ा बहुत शुगर होता है, इसलिए चीनी थोड़ा कम ही यूज करना है। और जैसे चीनी डालेंगे तो ये फिर से दोबारा पतला हो जाएगा। देखिए मावा पहले से पतला हो रहा है, जैसे जैसे चीनी पिघलेगा। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच और घी डाल दूँगी, आप चाहें तो घी पहले ही दो चम्मच डाल सकते हैं। और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको। तो मावे का कलर थोड़ा चेंज हो गया है, पहले से पतला हो चुका है। तो अब इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर के जगह पे आप केवड़ा जल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने लिया है एक कप नारियल का बुरादा, उसको कढ़ाई में डालेंगे और इसे अब लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है ताकि तले में ना लगे। अगर तले में लगेगा तो laddu का स्वाद चेंज हो जाएगा। तो देखिए तला छोड़ दिया है, जो हमारा laddu का मिक्सचर है वो अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने देते हैं। तो हल्का ठंडा होने के बाद इसमें डालेंगे ऑरेंज रेड फूड कलर। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं या स्किप कर सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए कलर चेंज हो गया है, थोड़ा देखने में अच्छा लगता है laddu. आप चाहें तो केवल वाइट ही laddu बना सकते हैं या कोई और आपको कलर पसंद हो तो उसका भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे हाथों में घी लगा लेंगे और अब laddu बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मेजरमेंट स्पून लिया है जिससे कि सारे laddu जो हैं वो इक्वल बने। आप चम्मच का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नॉर्मल जो घर में चम्मच होता है या कटोरी ले सकते हैं। और अच्छे से रोल कर लेंगे, चिकना कर लेते हैं laddu को, बहुत ही अच्छा बनता है। इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। और अब इसे नारियल के बुरादे में लपेट लेंगे जिससे कि देखने में अच्छा लगे। तो ये laddu एकदम मार्केट के laddu जैसा इसका स्वाद आएगा, बहुत टेस्टी बनता है। आप इसे जन्माष्टमी पर कान्हा को भोग लगाइए या गणेश चतुर्थी पर गणेश जी को भोग लगाइए या बच्चों को दीजिए, बहुत टेस्टी लगेगा और ख़ासकर बच्चों को ये बहुत पसंद आता है।
I hope कि आप लोग को ये नारियल के laddu की recipe पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और हैप्पी जन्माष्टमी, हैप्पी गणेश चतुर्थी।